नांदेड़ और हिंगोली जैसे प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों में भारी बारिश के कारण फसल के नुकसान की रिपोर्ट के कारण हल्दी की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। इन रिपोर्टों से पता चलता है कि नुकसान शुरुआती अनुमान से बहुत अधिक हो सकता है। हालांकि कम मांग और बाजार में बढ़ती आवक के कारण कीमतों में तेजी कुछ हद तक ही देखने को मिली। कुल आवक की बात की जाए तो इस बार हल्दी की आवक 14,915 बैगों पर रिपोर्ट की गई थी, जो पिछले सत्र के 16,975 बैगों की तुलना में कम था, जिसमें सांगली की आवक विशेष रूप से प्रभावित हुआ, जो तेजी से 11,000 से घटकर केवल 890 बैग रह गई। हल्दी की फसल के लिए अभी पाँच महीने शेष हैं। कम सप्लाई और प्रतिकूल मौसम की स्थिति आने वाले हफ्तों में कीमतों को और अधिक बढ़ा सकती है। हालांकि इरोड, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जैसे प्रमुख क्षेत्रों में बुवाई गतिविधियों में तेजी के कारण उछाल सीमित रह सकता है, जहां बुवाई पिछले वर्ष की तुलना में 30 से 35 परसेंट अधिक होने का अनुमान है। जबकि इंडोनेशिया में शुष्क मौसम के कारण कटाई में तेजी देखी जा रही है, बढ़ता क्षेत्रफल और कमजोर निर्यात मांग कीमतों पर नीचे की ओर दबाव डाल सकती है। इन चिंताओं के बावजूद पिछले साल से भारत में कम उत्पादन और घटते स्टॉक स्तरों से लंबी अवधि में हल्दी की कीमतों को सपोर्ट मिलने की संभावना है। 2025 में हल्दी की फसल लगभग 70 से 75 लाख बैग होने की उम्मीद है, जिसमें बहुत कम कैरी ओवर स्टॉक होगा, जो खपत की तुलना में सप्लाई की कमी का संकेत देता है। Bureau report, Market Times TV.